Hello friends, DK Sinha this side. Week की समाप्ति हो गई, अब हमें अगले वीक की तैयारी करनी है। तो stock market के वीकली एनालिसिस के इस वीडियो में हम पिछले वीक के इंडियन stock market के परफॉर्मेंस का एक ओवरव्यू लेंगे, साथ में मार्केट के सेंटिमेंट्स को चेक करेंगे और उसके बाद चलेंगे प्राइस चार्ट पर, जहां Nifty, bank nifty और fin nifty की technical analysis करेंगे, price action को समझेंगे और possible support and resistance area क्या हो सकते हैं आने वाले वीक में, उसकी चर्चा करें। अगर हम भारतीय शेयर बाजार को देखें तो पिछले वीक में मार्केट में डिसाइसिव मूव नहीं था और कहीं ना कहीं वो जो लेवल है जिसकी चर्चा हम चैनल में कई दिनों से करते आ रहे हैं, 21,970 का लेवल, जो चार्ट पर Nifty 50 के जो आइलैंड का फॉर्मेशन हुआ है वो Nifty को ट्रबल कर रहा है और संभावित था ये ट्रबल करेगा और इसकी चर्चा हम पहले से करते आ रहे हैं। तो हमें कोई कैंडल चाहिए 21,970 के ऊपर में क्लोजिंग, और कई बार Nifty 50 ने पिछले दिनों में अटेम्प्ट लिया है उस लेवल के ऊपर में जाने का, बट अनफॉर्चुनेटली वो उसके लेवल के ऊपर में क्लोज नहीं हो सका। उसके लेवल के ऊपर में क्लोज होना जरूरी है और उस कैंडल का फॉलो थ्रू होना बहुत जरूरी है। तो क्या आने वाले सप्ताह में इस हडल को Nifty निकाल पाएगा? तो ये चर्चा का विषय है, क्योंकि पिछले पांच सप्ताह से यूएस stock market एक डिसाइसिव स्ट्रांग बुल रन में ट्रेड हो रहा है, लेकिन भारतीय शेयर बाजार में कहीं ना कहीं डिसीजन का अभाव है, इनडिसाइसिवनेस है मार्केट में। तो दोस्तों इस वीडियो को अभी से लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए नोटिफिकेशन के लिए, ताकि आप हमेशा अपडेटेड रहें। तो चलिए stock market के वीकली एनालिसिस की शुरुआत करते हैं। तो लास्ट वीक जो नाइन्थ फरवरी को समाप्त हुआ, तो उसमें टॉप इंडेक्स जो हैं जिनका वेटेज Nifty 50 में काफी अधिक है, अगर उसके परफॉर्मेंस को देखें तो फाइनेंशियल्स जो हैं वो 1.13% से बेरिश नजर आए। वहीं आईटी सेक्टर में तेजी थी 1.01% की और एफएमसीजी सेक्टर में काफी बड़ी गिरावट थी, 2.27% से इंडेक्स टूट गया। वहीं ऑयल एंड गैस सेक्टर में 3.87% की तेजी थी।
पिछले सप्ताह भी करीब 10 परसेंट की तेजी थी, आपको याद होगा। तो ऑयल एंड गैस सेक्टर काफी तेजी में है, जिसकी चर्चा हम लोगों ने की थी एक लाइव स्ट्रीमिंग सेशन के दौरान, जो टॉप सेक्टर्स में हमने बात की थी। तो वैल्यूएशन में भी ऑयल एंड गैस सेक्टर अच्छा नजर आ रहा था और साथ में कहीं ना कहीं price action भी इस दिशा की ओर इंडिकेट कर रहे थे। मिड कैप इंडेक्स जो 50 स्टॉक्स का इंडेक्स है, उसने पिछले वीक में बुलिशनेस दिखाई और वो वीक ऑन वीक बेसिस पर 1.34% की तेजी के साथ में क्लोज हुआ। और स्मॉल कैप इंडेक्स करीब करीब साइडवेज रहा और मार्जिनली बुलिश क्लोज हुआ 0.23%। अब एक नजर डालते हैं फ्रंटलाइन इंडेक्स के ऊपर में, तो Nifty मोरलेस फ्लैट रहा, 0.33% की केवल गिरावट दर्ज की गई पिछले वीक में। वहीं bank nifty में गिरावट थोड़ा अधिक थी, 0.73% से इंडेक्स टूट गया। अगर bank nifty के कॉन्स्टिट्यूएंट्स को देखें, private sector banks and public sector, तो प्राइवेट सेक्टर बैंक में फिर कमजोरी थी, 2.3% से गिरावट दर्ज की गई। वहीं पब्लिक सेक्टर बैंक का इंडेक्स जो है Nifty पीएसयू बैंक, वो 5.07% की तेजी से वीक ऑन वीक बेसिस पे क्लोज हुआ और इसके पहले वाले वीक में भी ये ओवर 10% की तेजी के साथ में क्लोज हुआ। तो पब्लिक सेक्टर बैंक मासिव तरीके से प्राइवेट सेक्टर बैंक को आउट परफॉर्म कर रहे हैं। भारतीय शेयर बाजार में सेंटिमेंट्स क्या रहा पिछले वीक, इसे जानते हैं। तो पिछला वीक जब समाप्त हुआ 9 फरवरी को, तो मार्केट मूड इंडेक्स जो फियर एंड ग्रीड को इंडिकेट करता है Nifty 50 इंडेक्स के प्रति, वो एक्सट्रीम फियर जोन में क्लोज हुआ और उसकी रीडिंग थी 25.79। इसके पहले वाले वीक में ये फियर जोन में था और इसकी रीडिंग थी 39.96। तो सेंटिमेंट्स तो मार्केट का पिछले वीक में खराब हुआ है। पॉजिटिव क्या है कि मार्केट मूड इंडेक्स तो एक ऑसिलेटर है, तो जब ये एक्सट्रीम फियर जोन में पहुंच गया है तो अब नीचे साइड में पॉसिबिलिटी बहुत कम है, रीडिंग जरूर कम हो सकती है, बट यहां से रिकवरी की मार्केट में पॉसिबिलिटी बहुत बड़ी हो जाती है। जिसको समझने के लिए price action को समझना होगा कि क्या पॉसिबिलिटी नजर आ रही है। जैसा मैंने शुरू में ही बोला कि एक मेजर हर्डल है 21,970 का, वो हर्डल निकालना बहुत जरूरी है Nifty 50 को। तो अब चलते हैं प्राइस चार्ट के ऊपर में, जहां Nifty, bank nifty और fin nifty की technical analysis करते हैं, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को फिक्स करते हैं जो शायद मार्केट आने वाले वीक में उन्हें रिस्पेक्ट कर सकता है।
अगर अभी तक आपने इस चैनल की DK डायमंड क्लब की मेंबरशिप को ज्वाइन नहीं किया है तो आज ही ज्वाइन करें और हर वीक संडे के दिन मेरे साथ मीटिंग करें, अपने आप को टोन्ड अप रखें stock market के प्रति और DK डायमंड क्लब की हैसियत से दो पावरफुल स्ट्रेटजी को सीखें। Hashtag Arjun trading strategy, hashtag Shri Ram Dhanush trading strategy. तो चलिए प्राइस चार्ट के ऊपर में चलते
Willing to succeed in the stock market? Join DK's Diamond Club channel membership for fundamental and technical analysis. Learn strategies and risk management to stay ahead of the curve. Join now and attend our weekly meetings every Sunday.
हैं। ये Nifty 50 का वीकली प्राइस चार्ट है और लास्ट वीक में Nifty की जो क्लोजिंग हुई है 21,782.50 पे हुई है और इस तरह से ये मार्जिनली बेरिश रहा 0.33% से। अब यहाँ price action को देखें तो एक मासिव इंपल्स के बाद में यहाँ पे जाके प्रॉब्लम चालू हुआ। लास्ट वीक की कैंडल को अगर गौर से देखें तो एक इनसाइड बार का फॉर्मेशन है जो क्लियर इंडिकेट करता है कि अपसाइड मोमेंटम का अभाव है, लेकिन एट द सेम टाइम कोई ऐसा सेल ऑफ नहीं देखा गया है। बेरिश कैंडल तो बनी है बट बेरिश कैंडलस्टिक पैटर्न नहीं बना है। तो ये एक बहुत बड़ा कंसोलेशन है कि बहुत ज्यादा वीकनेस मार्केट में नजर नहीं आई है। वॉल्यूम जरूर अधिक रहा है, काफी अधिक रहा है वॉल्यूम। अगर मैं कुछ ड्राइंग को सुपर इम्पोज करूं बेस्ड ऑन technical analysis, तो यहां पर आप देखिए, इसकी पहले भी चर्चा हमने की थी कि एक राइजिंग वेज का फॉर्मेशन हुआ था। ये देखिए रेजिस्टेंस था और यहाँ ब्रेक अवे गैप के साथ में फॉर्मेशन हुआ और ब्रेकआउट हुआ और ये सपोर्ट था और ये राइजिंग वेज का बेस काफी बड़ा है, तो उतना पोटेंशियल अपसाइड जाने का फ्रॉम ब्रेकआउट पॉइंट Nifty में फिलहाल नजर आ रहा है। अब यहाँ पे क्लोजली price action को अगर हम देखने की कोशिश करें तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा चार्ट को एनलार्ज करता हूं ताकि मैं क्लैरिटी के साथ आपको एक्सप्लेन कर सकूं। यहाँ पे देखिए एक नैरो बैंड है, वो नैरो बैंड क्यों सिग्निफिकेंट है? इस जगह पे देखिए प्राइस स्ट्रगल कर रही थी अपसाइड मूव करने में। ये देखिए लार्ज अपर शेडो का फॉर्मेशन था और उसके बाद यहाँ पर देखिए प्राइस ने स्ट्रगल किया और फिर ब्रेकआउट हुआ इस जगह पे। ये बैंड है 21,731 से 21,750 का जो बैंड है, ये एक narrow band immediate demand area है। तो हम कंक्लूड कर सकते हैं कि इमीडिएट डिमांड एरिया जो है 21,700 से 21,750 का जो नैरो बैंड है वो आने वाले सप्ताह में एक सपोर्ट के रूप में काम करने की संभावना है। अब चलिए बढ़ते हैं डेली प्राइस चार्ट पर ताकि price action को रीसेंट तरीके से समझें। तो यहां देखिए दो दिन की गिरावट के बाद यहां पर लास्ट ट्रेडिंग सेशन में बाइंग आई है और Nifty 50 ने EMA 21 और वॉल्यूम वेटेड मूविंग एवरेज 21 पीरियड पे सपोर्ट लिया है। जैसा मैंने शुरू में बोला, ये देखिए आइलैंड का फॉर्मेशन हुआ था और इस जगह पे 21,970 के ऊपर कई बार प्राइस ने एक्शन लिया है। प्राइस गई तो उसके ऊपर, लेकिन क्लोजिंग नहीं हो पाई सेवरल अटेम्प्ट्स के बाद। हमें चाहिए क्लोजिंग एट 21,970 के ऊपर, ताकि हम ये बोल सके कि अब ये आइलैंड पैटर्न जो है वो खत्म हो चुका है, नेगेट हो चुका है। अब यहाँ पे price action को फर्दर हम समझने की कोशिश करें तो यहाँ पे हमें क्या नजर आ रहा है, इस जगह पे ध्यान से देखिए, ये जो है प्राइस का रेजिस्टेंस एरिया था और यही बैंड मैंने आपको बोला है 21,700 से 21,750 का लेवल जो है वो डिमांड एरिया है। Nifty में कमजोरी रियल सेंस में कब आएगी, दो तरीके से समझते हैं। एक तो प्राइस का सपोर्ट ये है, प्राइस का यहाँ सपोर्ट है और ये ट्रेंड लाइन को अगर ध्यान से देखें तो एक नेक लाइन जैसी है जहां पर ये मल्टी हेड फॉर्मेशन बोल सकते हैं क्योंकि ये डबल टॉप है और ये लेफ्ट शोल्डर है और ये आ, अगर ऐसे प्राइस ब्रेकडाउन होती है तो फिर कमजोरी आने के चांस हैं। और सबसे ज्यादा कमजोरी कब आएगी, जब ये डबल टॉप का जो डाउन साइड में, इसे एपेक्स तो नहीं बोलना चाहिए, इन्वर्टेड एपेक्स बोलेंगे, 21,137 का लेवल है, इसके नीचे कोई भी कैंडल क्लोज हो जाती है और उसका फॉलो थ्रू हो जाता है तो फिर Nifty में गिरावट काफी अधिक हो सकती है, जिसकी मेरे अनुसार फिलहाल संभावना बहुत कम नजर आ रही है। क्यों संभावना कम नजर आ रही है? क्योंकि इस ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, यहाँ पे EMA 55 का सपोर्ट है, तो प्राइस इस लेवल पे आ तो सकती है लेकिन शायद इसे डिफेंड हो जाए लेवल को। तो फिलहाल तो हम आने वाले वीक में कंक्लूड करते हैं 21,700 से 21,750 का लेवल एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया है। और एट द मोस्ट डाउन साइड में और बात करें तो 29,600 बोल सकते हैं, क्योंकि पिछले लास्ट ट्रेडिंग सेशन का जो लो है वो 21,629.9 है। अपसाइड में इमीडिएट रेजिस्टेंस ऑफ कोर्स यही रहा 21,970, तो इसको अगर हम राउंड ऑफ कर दें तो 22,000 होता है और उसके बाद 22,126 जो Nifty का ऑल टाइम हाई है, जिसने यहाँ पे क्रिएट किया और एक शूटिंग स्टार का फॉर्मेशन बना। तो ऐसे तो ओवरऑल ट्रेंड में वीकनेस नजर नहीं आ रही है। ट्रेंड बुलिश ट्रेंड जो है अभी भी इंटैक्ट है, बट एक सीरियस रेजिस्टेंस है। मोमेंटम को अगर चेक करें तो फोर्स इंडेक्स जो है करीब करीब फ्लैट नजर आ रहा है, थोड़ा सा बेरिश टोन है। और आरएसआई की बात करें तो आरएसआई भी देखिए टिपिकली 60 लेवल पे यहाँ पर रेजिस्टेंस ले रहा है, जो एक साइडवेज मूवमेंट जब मार्केट में होता है तब जाके ऐसा होता है। आप देखेंगे कि आरएसआई 60 के ऊपर एफर्टलेसली ऊपर चला जाएगा जैसे ही कोई कैंडल 21,970 के ऊपर में क्लोज होती है। तो ऐसा नहीं बोलेंगे कि मोमेंटम का बहुत बड़ा लॉस है, यस मोमेंटम बिल्ड नहीं हो रहा है, ये हम बोल सकते हैं। तो चलिए अब बढ़ते हैं bank nifty के प्राइस चार्ट में और bank nifty की technical analysis करके price action को समझते हैं। अब हम bank nifty के प्राइस चार्ट को देख रहे हैं वीकली टाइम फ्रेम में। यहां पर इसकी क्लोजिंग हुई लास्ट वीक में 45,634.55 पे और इस तरह से ये 0.73% बेरिश रहा लास्ट वीक में। इसके पहले हम लोगों ने इस राइजिंग प्राइस चैनल के बारे में चर्चा की थी, जहां प्राइस लोअर फाइबर पे सपोर्ट ले रही है और अपर फाइबर पे ये रेजिस्टेंस ले रही है। तो अब यहाँ साइक्लिक फिनोमेनन के अनुसार, जो पहले भी मैंने लाइव स्ट्रीमिंग सेशन में आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश की है कि ये लोअर फाइबर तक प्राइस आ सकती है और इसे टेस्ट कर सकती है, जैसे इसने यहां पर किया, जिसने यहां पर किया। अब एक पॉसिबिलिटी और हो सकती है, मैं एक और ट्रेंड लाइन खींचता हूं जिससे आपको क्लैरिटी आएगी। मैंने एक ट्रेंड लाइन ये खींची, क्या ये एस्टैब्लिश ट्रेंड लाइन है? ये देखिए प्राइस का सपोर्ट है, प्राइस का सपोर्ट है, प्राइस का सपोर्ट है, प्राइस का सपोर्ट है। तो ये भी हो सकता है कि प्राइस इस लोअर फाइबर को टेस्ट ना करे, क्योंकि अल्टीमेटली ये ट्रेंड लाइन भी एक सपोर्ट के रूप में काम करेगी जो नई ट्रेंड लाइन हमने खींची है। तो लास्ट वीक में अगर देखें ध्यान से, तो लास्ट वीक की कैंडल और उसके पहले वाले वीक की कैंडल, ये दोनों कैंडल जो है कहीं ना कहीं 23 जनवरी वाली कैंडल के लो को नहीं तोड़ा है इसने, लेकिन 29 जनवरी वाले वीक में इसने पिछले प्रायर वीक 23 जनवरी वाले वीक के हाई को तोड़ा है। तो कहीं ना कहीं बुल कंट्रोल में नजर आ रहे हैं, ये तो बात समझ में आती है। एट द सेम टाइम अगर ध्यान से देखें तो price in vicinity of EMA 21 और वॉल्यूम वेटेड मूविंग एवरेज के पास में ट्रेड होती हुई नजर आ रही है। तो bank nifty तो मानो ऐसा लग रहा है कि करीब करीब सपोर्ट के ऊपर में काम कर रहा है और इस लेवल की चर्चा हमने पहले भी की थी, 45,500 से 45,600 का जो बैंड है वो इमीडिएट एक सपोर्ट एरिया है और डिमांड एरिया है और इसको अभी फिलहाल डिफेंड कर रहा है। लास्ट वीक में भी डिफेंड किया, प्रायर वीक में गैप डाउन ओपनिंग हुई लेकिन रिकवर होके प्राइस इस जोन के ऊपर में क्लोज हो गई। तो मेजर सपोर्ट जो है वो EMA 55 का है और ये लोअर फाइबर है, 43,960 पर एक गैप है।
तो फिलहाल अभी हम जो अगले वीक की बात करें तो यहाँ देखिए प्राइस का रेजिस्टेंस था, प्राइस का रिजेक्शन था, यहाँ प्राइस का मल्टीपल सपोर्ट रेजिस्टेंस है, यहाँ पे प्राइस ने सपोर्ट लिया है, लेकिन उस लेवल पे भी प्राइस तभी जाएगी जब 45,500 के नीचे में ट्रेड होती है, जो इस डिमांड एरिया के नीचे है और इस ट्रेंड लाइन के नीचे जाती है, जो मैंने नई ट्रेंड लाइन खींची है, जो आपको एक्सप्लेन मैंने किया। अब चलिए बढ़ते हैं डेली प्राइस चार्ट में। तो डेली प्राइस चार्ट में एनकरेजिंग प्राइस मूवमेंट है। क्यों एनकरेजिंग प्राइस मूवमेंट है? क्योंकि लास्ट ट्रेडिंग सेशन की candle bullish piercing candlestick pattern का फॉर्मेशन हुआ है और इसने रिस्पेक्ट किया है एस एम ए 144 को और एस एम ए 100 को। इसके अलावा और क्या हम देख सकते हैं कि, अ, डिमांड एरिया तो मैंने ये बोल दिया, ये, अ, इमीडिएट डिमांड एरिया है और मैं डिमांड एरिया बहुत पास में पकड़ रहा हूं क्योंकि last candle bullish piercing candle है, तो मुझे लगता है कि प्राइस इस लेवल के नीचे जाना नहीं चाहिए। और वैसे भी अगर स्नैपबैक इफेक्ट जैसे बोलते हैं तो इस इंपल्स के बाद में प्राइस ज्यादा से ज्यादा इस लो को टेस्ट कर सकती है और तब जाके डबल बॉटम, अ, चार्ट पैटर्न का फॉर्मेशन होगा, क्योंकि शॉर्ट टर्म में bank nifty, अ, बेरिश हो चुका है। अब यहाँ पे इमीडिएट रेजिस्टेंस आप देखिए, बंच ऑफ मूविंग एवरेज है, EMA 21 है, EMA 55 है और वॉल्यूम वेटेड मूविंग एवरेज है। तो ये एक स-, रेजिस्टेंस के रूप में एक्ट करेगा, बट सही मानों में रेजिस्टेंस जो है प्राइस का रिजेक्शन, प्राइस का रिजेक्शन, प्राइस का रिजेक्शन जो यहाँ पर पहले सपोर्ट के रूप में एक्ट कर चुका है, तो 46,600 एक इमीडिएट रेजिस्टेंस नजर आ रहा है और ये एरिया अगर निकल गया तो 47,000 से 47,213 के लेवल में bank nifty जा सकता है। तो हम एक फाइनल कंक्लूड जो करते हैं वो करते हैं कि bank nifty का जो रेजिस्टेंस है 46,300 से 46,600 का बैंड, अ, एक रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा। मैंने 46,300 क्यों बोला, मैं उसे भी एक्सप्लेन कर देता हूं। यहां देखिए मैं, अ, एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींच रहा हूं, ये करीब करीब इस कैंडल का मीडियन आता है जहां पे प्राइस ने कई बार रेजिस्टेंस दिखाया है और ये लेवल करीब आता है 46,250 से लेके 46,300 का। तो ये जो बैंड है ये एक रेजिस्टेंस के रूप में काम करने की संभावना है। एक नजर मोमेंटम इंडिकेटर पे डालते हैं तो यहाँ पर एक चीज बड़ी पॉजिटिव है कि रिसेंट टाइम में यहाँ पे बुलिश स्विंग ब्रेकआउट हुआ था, तो ये एक पॉजिटिव साइन है आरएसआई के ऊपर में बुलिश स्विंग ब्रेकआउट होना। उसके बाद जब करेक्शन हुआ तो प्राइस फिर करीब 40 लेवल पे आरएसआई सपोर्ट ले रहा है और अगर यहाँ पर फोर्स इंडेक्स की बात करें तो थोड़ा सा अभी भी ये नेगेटिव टेरिटरी में नजर आ रहा है। लेकिन अगर प्राइस यहाँ पर आप देखिए, मैं लेवल आपको बताता हूं, 46,200 के ऊपर में प्राइस अगर चली गई तो फोर्स इंडेक्स आप देखेंगे पॉजिटिव टेरिटरी में आता हुआ नजर आएगा, जो bank nifty में स्ट्रेंथ को डेवलप कर सकता है। तो एक गैप की मैंने बात की जो हमेशा मुझे वरी करता है, 43,960 पर एक गैप है, ये गैप अभी तक फिल नहीं हुआ है। अगर इस गैप तक प्राइस आएगी, इसका मतलब ये जो लोअर फाइबर है राइजिंग प्राइस चैनल का, इसको टेस्ट कर सकती है। तो फिलहाल उसकी संभावना कम नजर आ रही है क्योंकि अच्छा खासा बाउंस बैक हुआ है नाइन्थ फरवरी को और बुलिश पियर्सिंग कैंडलस्टिक पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं और fin Nifty की technical analysis करके सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। ये Nifty फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर का इंडेक्स है जिसे हम fin Nifty के नाम से जानते हैं वीकली टाइम फ्रेम में। ये इंडेक्स क्लोज हुआ 20,203.3 पे और इस तरह से ये बेरिश रहा 1.13%। यहाँ price action bank Nifty जैसा ही नजर आ रहा है। ये देखिए प्राइस का रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस और ये प्राइस का सपोर्ट, सपोर्ट। तो ये राइजिंग प्राइस चैनल में प्राइस ट्रेड हो रही है। यहाँ भी साइक्लिक फिनोमेनन के हिसाब से ये ट्रेंड लाइन बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और यहाँ पर डेली चार्ट में अगर देखेंगे तो 19,739 पर एक गैप है जो अपने आप में सपोर्ट के रूप में काम करेगा। अब लास्ट वीक की कैंडल को अगर हम देखें तो लास्ट वीक की कैंडल कहीं ना कहीं one black crow candlestick pattern का फॉर्मेशन है, लेकिन इस कैंडल ने जो 23 जनवरी की कैंडल है, वीक वाली कैंडल, उसके लो को नहीं तोड़ा है। ये पॉजिटिव साइन है, कहीं ना कहीं प्राइस ईएमए 21 और ईएमए 55 के जोन में ट्रेड हो रही है। इस जगह पे गौर से देखें, प्राइस ने स्ट्रगल किया था कई दिनों तक, कई वीक तक इस लेवल के ऊपर जाने पे और फाइनली इसका ब्रेकआउट हुआ था। तो ये लेवल अपने आप में एक सपोर्ट लेवल है जहां पे कॉन्फ्लुएंस है ईएमए 55 का भी। अब bank Nifty में जैसा हमने देखा कि साइक्लिक फिनोमेनन के हिसाब से लोअर फाइबर को प्राइस, राइजिंग प्राइस चैनल को टेस्ट कर सकती है, जो इस केस में यहाँ पे आता है। लेकिन यहाँ पर भी तो हम एक ट्रेंड लाइन खींच सकते हैं जो एक एस्टैब्लिश ट्रेंड लाइन हो। तो ये देखिए मैंने यहाँ ट्रेंड लाइन खींची, अब इस ट्रेंड लाइन को देखें तो क्या नजर आ रहा है, प्राइस का सपोर्ट है, प्राइस का सपोर्ट है और प्राइस इस सपोर्ट के पास में ट्रेड हो रही है। तो ये दोनों ट्रेंड लाइन के बीच का जोन जो है वो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं 19,739 से 20,000 का जो लेवल है वो एक सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है। और अपसाइड में बात करें, यहाँ बार बार प्राइस का रिजेक्शन है, यहाँ प्राइस का रिजेक्शन है, यहाँ प्राइस का रिजेक्शन है, तो 20,600 से 20,800 का जो बैंड है वो एक सप्लाई बैंड होगा। चलिए डेली प्राइस चार्ट में समझते हैं और, और क्लैरिटी को प्राप्त करने की कोशिश करते हैं।
अब यहां पर देखिए लास्ट वीक में लास्ट ट्रेडिंग सेशन में क्या हुआ, गैप डाउन मार्केट खुला और रिकवरी आई, और प्राइस कहां पर थी, एस एम ए 200 पे थी। पहले भी एस एम ए 200 पे प्राइस ने सपोर्ट लिया है। तो क्या ये डबल बॉटम का पैटर्न है जिसका अपेक्स है 20,800? अगर मैं प्रिसाइसली चेक करके आपको बताऊं तो इसका अपेक्स है 20,817.5। तो कोई भी कैंडल अगर 20,817.5 के ऊपर में क्लोज हो जाती है और उसका अगर फॉलो थ्रू हो जाता है तो फिर यहां पर आ, fin nifty की कहां जाने की संभावना बनेगी, ये देखिए मैं इसको कैलकुलेट करके दिखाता हूं। तब इसकी जाने की संभावना बन जाएगी इस जोन में 21,100 से 200 के जोन में जाने की संभावना बन जाएगी। यहां भी ये सेशन एक अलग थलग है price action, जो यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग होने के बाद करीब करीब आइलैंड जैसा ही फॉर्मेशन है, not exactly but similar to the island. तो इस लेवल पे इसको भी इस टेरिटरी में जाना बहुत जरूरी है for significant upside momentum in Fin Nifty. तो आने वाले वीक में हम कंक्लूड फाइनली करते हैं कि 19,739 एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है क्योंकि यहां पर गैप है जो अभी तक फिल नहीं हुआ है, और उसके बाद 20,000 का लेवल जो है वो सपोर्ट है जहां पे करंटली प्राइस बाउंस बैक कर रही है, जो कि कॉन्फ्लुएंस है एस एम ए 200 का। अपसाइड में एक इमीडिएट रेजिस्टेंस कहाँ है, यहाँ देखिए E M A 21, E M A 55 का कॉन्फ्लुएंस है, प्राइस का रिजेक्शन है, प्राइस का मल्टीपल रिजेक्शन है। तो 20,600 से 20,800 का जो जोन है वो इमीडिएट सप्लाई जोन है fin Nifty. Stock market के इस वीकली एनालिसिस के वीडियो को देखने के बाद आपने काफी हद तक price action को समझा होगा कि पॉसिबिलिटी क्या बन रही है आने वाले दिन। आप में से किनको लगता है कि जो एक इंपॉर्टेंट हडल है Nifty 21,970 का, उसके पार क्लोजिंग दे पाएगा आने वाले वीक में Nifty 50? अगर आपको लगता है ऐसा होगा तो इस वीडियो को कमेंट सेक्शन में आप अपने कमेंट्स को जरूर दर्ज कीजिए, ताकि इस चैनल को हम इंटरैक्टिव चैनल बना सकें और लर्निंग की प्रोसेस में एक नया कदम। तो देखने के लिए धन्यवाद, फिर मिलेंगे अतिशीघ्र।